अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि बीवी से पीछे के मकाम में हम बिस्तरी करा जा सकता है या नहीं, या किस तरह से पीछे के मकाम में हम बिस्तरी करना चाहिए। और दोस्तों, साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि हेज व नफास की हालत में किस तरह से हम बिस्तरी की जाए या हम बिस्तरी ना की जाए। तो दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है, इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहिए। और आपसे छोटी सी गुजारिश करेंगे कि आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अहम मसले पर वीडियो लाते रहते हैं। तो दोस्तों, पहले हम आपको बताते हैं कि पीछे के मकाम में हम बिस्तरी करना चाहिए या नहीं, या किस तरह से पीछे के मकाम से हम बिस्तरी की जाए। दोस्तों, शादी के बाद मियाँ बीवी में सभी तरह के पर्दे हट जाते हैं और ज़्यादातर लोगों का यही सवाल रहता है कि क्या पीछे के मकाम में, पाखाने के मकाम में हम बिस्तरी की जा सकती है या नहीं। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। दोस्तों, अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी करना सिर्फ शर्मगाह में हलाल है, यानी कि आगे के मकाम में आप किसी भी तरह से हम बिस्तरी कर सकते हैं, सिर्फ आगे के मकाम में ही हम बिस्तरी करना हलाल है। आप चाहें आगे के मकाम में piche se hambistari करें या आगे से हम बिस्तरी करें, दोनों तरह से हलाल है। लेकिन दोस्तों, पीछे के रास्ते में यानी कि पाखाना के मकाम में हम बिस्तरी करना शरन हराम है। इस पर हदीस शरीफ में लानत वारिद हुई है। एक हदीस पाक भी है इस पर। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपनी औरत की पाखाने की जगह में बदफेली करे वो मलाऊन है, यानी कि वो शैतान है। तो दोस्तों, पीछे के मकाम में हम बिस्तरी करना हराम है और हदीस में उस पर लानत वारिद की गई है। तो पीछे के मकाम में हरगिज़ हम बिस्तरी ना करें, लेकिन हाँ, पीछे की तरफ से आगे के मकाम में हम बिस्तरी की जा सकती है, लेकिन पीछे के मकाम में यानी कि पाखाने के मकाम में हम बिस्तरी करना हराम है।
दोस्तों, ये बात तो आपको समझ में आ गई होगी कि पीछे के मकाम में, पखाने के मकाम में hambistari करना हराम है। अब हम आपको दूसरी बात बताते हैं कि हेज़ व निफास के दिनों में hambistari की जा सकती है या नहीं, या किस तरीके से हेज़ व निफास के दिनों में hambistari की जा सकती है। दोस्तों, हैज़ व निफास की हालत में औरत से सोहबत करना हराम है, बड़ा गुनाह है, इससे बचना लाजिम है और ज़रूरी है। दोस्तों, औरत के हेज़ व निफास के दिनों में कुछ औरत को एक महीने में तीन दिन का होता है, कुछ औरत को पाँच दिन का और कुछ औरत को सात दिनों का या इससे भी ज़्यादा का कुछ कुछ औरतों को हो सकता है। तो इन दिनों में hambistari करना हराम है और बड़ा गुनाह है। दोस्तों, इस पर एक हदीस भी है जो हम आपको बताते हैं। हदीस में इस पर ऐसा करने वाले पर वाइद वारिद हुई है, यानी कि जो भी शख्स हेज़ व निफास के दिनों में अपनी बीवी से hambistari करता है तो उस पर वाइद वारिद हुई है। अगर कोई गलती से ऐसा कर बैठे तो तौबा करना वाजिब है और हालात हैज में सोबत की वजह से सदका देने का भी हुक्म आया है, यानी कि अगर आप गलती से हैज़ के दिनों में hambistari कर लेते हैं तो तौबा करना आप पर वाजिब हो जाएगा और आप इस पर सदका भी दें। इस पर भी अमल किया जाए कि तौबा व इस्तग़फ़ार के साथ सदका खैरात भी किया जाए। दोस्तों, अय्याम हैज में औरत के हाथ का पका हुआ खाना जायज़ है, उसके साथ उठना बैठना लेटना भी जायज़ है, उसका बोसा लेना भी जायज़ है। तो दोस्तों, उम्मीद है कि दोनों बात आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। तो आप एक बार कमेंट करके हमको ज़रूर बताएं। अगर आपका इसी तरह का कोई भी मसला है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इससे इंशाअल्लाह तबारक व तआला उस पर भी हम जल्द वीडियो लाएंगे। तो मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।